दौर में पहुच चुका है जहां अब तीसरे विश्युद से ही जंग का फैसला होगा रूस के विदेश मंत्री ने साफ कहा है कि अगर युक्रेन ने बाते नहीं मानी तो उसका अंजाम क्या होगा यह अपरिपोर्ट में समझ रहे कि पूरा है कि अब मरेगा अमेरिका और निटो अब ये बड़ी खबर नहीं है कि रूस युक्रेन के बीच 960 दिन से जंग चल रही है अब ये भी खबर नहीं है कि रूस युक्रेन की डाजधानी क्यू समय दरजन भर शेहरों पर मिसाइल और ड्रोन से हमले कर रहा है अब खबर ये भी नहीं है कि युक्रेन को अमेरिका और निटो से वो घातक हतियार मिल चुके हैं जो रूस की राजधानी मौसको को तबाह कर सकते हैं अब खबर ये है कि पुतिन तीसरा विश्व युद्ध करने के लिए पूरी तरह से तयार हो चुके हैं और बेलरूस को उन्होंने जंग में उतारना शुरू कर दिया है अब सबसे बड़ी और खौफना खबर ये है कि रूस अब परमानु जंग का पूरा मन बना चुका है जिसकी वजह से अमेरिका के पेंटागन में बैठे टॉप जनरल तक पहुचके हैं रश्रपती पुतिन अब तीसरा विश्व युद्ध करने के लिए मजबूर हो चुके हैं पिछले 24 घंटे में रूस यूकरेन युद्ध में हाला 30 से बदल रहे हैं दावा किया जा रहा है कि अमेरिका समय नेटों के 32 देश अब यूकरेन को जंग जिताने के चकर में आग से खेल रहे हैं रूस पर जिस तरह से हमले हो रहे हैं उससे पुतिन को एहसास हो चुका है कि अब रूस को तीसरा विश्व युद्ध हर हाल में करना ही पड़ सकता है रूस के विदेश मंत्री सरगई लावरों ने अमेरिका को लतारते हुए कहा कि अगर कल विश्व युद्ध में यूरोप तबाह होता है तो उसके लिए अमेरिका जिम्मेदार होगा रूस के विदेश मंत्री सरगई लावरों ने साथ कहा है कि यूकरेन को अमेरिका और नेटो के इशारे पर बेहद घातक हतियार मिल रहे हैं और रूस इसे जरा भी भरदाश्ट नहीं करेगा हाला कि रूस ने 26 और 27 अगस्त को यूकरेन की राधानी क्यू समेथ यूकरेन के कमसकम आठ इलाकों को निशाना बनाया है लेकिन रूस को लगता है कि नेटो और अमेरिका उसे अंतहिन युद्ध में खीच रहे हैं अब हम आपको एक एनिमेशन के जरीए समझाते हैं कि रूस नेटो और अमेरिका की किस हरकत के बाद बुरी तरह से भड़का है जरा इस वीडियो को देखिए जिसमें राश्ट्रपती जेलेंस की एफ-16 फाइटर जेट पर बैठे हुए हैं जेलेंस की एफ-16 को युद्ध में गेमचेंजर बता रहे हैं अब आप वो एनिमेशन देखिए जिससे आपको बता चलेगा कि रूस आखिर क्यों अमेरिका और नेटो को अपना नमबर वन दुश्मन मानने लगा है वार जोन से आ रही रिपोर्ट के मताबिक यूकरेन को मिले एफ-16 रूसी सेना के लिए काल साबित होने लगे हैं दावा किया जा रहा है कि जब रूस ने यूकरेन के उपर घातक मिसाइलों से पलटवार किया तो उसमें से कई मिसाइलों को एफ-16 फाइटर जेट ने मार गिराया दावे यहां तक किये जा रहे हैं कि इसी वजह से रूस के कुर्थ में रूसी सेना को भारी नुकसान भी हुआ यूकरेन को नेटो देशों से एडवांस एफ-16 एस जेट मिले हैं जो कि रूसी मिसाइलों को काउंटर करने के लिए जम कर इस्तेमाल किये जा रहे हैं रूस यूकरेन के ताजा हमलों से ये भी साबित हुआ है कि स्टॉम शेड़ो जैसी मिसाइलें यूकरेन रूस के खिलाफ इस्तेमाल कर रहा है इसलिए रूस के विदेश मंतरी सरगी लावरो ने कहा है कि अमेरिका को आग से खेलना बहुत भारी पड़ेगा अनकि अमेरिका और नेटो बार बार ये कह रहे हैं कि वो रूस के खिलाफ सीधी जंग नहीं कर रहे हैं बल्कि रूस के विदेश मंतरी का साफ कहना है कि ये ब्लैक मेल है ये दिखावा करने का प्रयास है कि पश्चिम अत्यधिक तनाव से बचना चाहता है अब हम एक बार फिर पुष्ट कर रहे हैं कि ये आग से खेल रहे हैं बच्चे माचिस के साथ छोटे बच्चों की तरह खेल रहे हैं बड़े चाचाओं और चाचियों के लिए एक बहुत ही खतरनाग बात है 6 अगस्ट 2024 से अब तक यूकरिनी सिना ने अमेरिका और नेटो के हत्यारों से भयंग कर हमले रूस पर किये हैं हमलों से बाखलाए पुतिन अब ये मान चुके हैं कि जब तक यूकरिन को पूरी तरह से भस्म नहीं किया जाएगा तब तक नेटो और अमेरिका इसी तरह से तिल-तिल करके रूस को मारते रहेंगे यूकरिन ने रूस के कुर्ष्ट में जिस तरह से हमले किये हैं वो हैरान करने वाले हैं रूस को खुफिया एजेंटों से पता चला कि अमेरिका और नेटो यूकरेन को वो हत्यार या तो दे चुके हैं या फिर देने वाले हैं जिसके दम पर यूकरेनी सेना रूस के मौसकों तक भयांकर तबाही मचा देगी इसी को ध्यान में रखकर रूस ने बेलारूस के साथ मिलकर ऐसी परमानू जंकी तैयारी की है जो नेटो और अमेरिका के होश उड़ा सकती है वार जोन से आ रही रेपोर्ट से ये भी पता चला कि यूकरेन को रूस के कुर्फ्स और बाती इलाकों में हमला करना बहुत भारी पड़ गया है अब तक रूस की मिसाईलों और ड्रोन्स ने कियू, विद्नितेशिया, जीतो मिर, खमेल निट्सकी, दिनप्रो पोत्रोवस, पोलतावा, निकोलेव, किरुवागराज और ओडेशा के इलेक्ट्रिकल सबस्टेशन को निशाना बनाया गया लुवो, इनावो, फ्रेंकोवस और खारकियू के गैस कंप्रेशन स्टेशन और गैस ट्रांस्पोर्टेशन सिस्टम को निशाना बनाया गया इसके अलावा कीव और दिनप्रो पोत्रोवस इलाके के एरफिल्ड और हत्यार डीपो को टार्गेट किया गया रूस ने दावा किया कि उसके मिसाईलों और ट्रोंस ने सटीक निशाना लगाया है यूक्रेइन के कमसकम दरजन भर हत्यार डीपो उड़ाए जा चुके है रूसी रक्षा मंत्राले ने यहां तक दावा किया कि उक्रेइन को कुर्स में काफे नुकसान हुआ है 6 अगस्त से 27 अगस्त तक उक्रेइन के लगभग 6600 सैनिक मारे गए या घायल हुए जबकि यूक्रेइन के 70 से अधिक टैंक नश्ट कर दिये गए हैं यूक्रेइन के हमलों को रोकने के लिए पुतिन ने बेलारूस से मदद ली है रिपोर्ट में कहा गया है कि यूक्रेइन की सीमा पर भारी टैंक और बखतर बंद गाडियों की कतारें दिखी हैं इनको सीमा पर ही इकठा किया जा रहा है सुरक्षा थिंग टैंक ने दावा किया है कि नए मोर्चे पर चुनावती दे कर पुतिन अभ यूक्रेइनी सेनीकों को पीछे करने की कोशिश में लगे हैं इधर यूक्रेण बेलारूस के तानाशा अलेक्जेंडर लोकाशेंको को अंजाम भुगतने की चेतावनी दी है और रूस को जंग में हराने का दावा किया है तक जो गलोव कुम् दो पविव शड़ादी दी ह्याओने की चेतावा, चेतावा पीजाम की यूक्रेणी चेतावानी की दी है और यूरोप के देशों पर सीधा हमला। दस्सन की रिपोर्ट में दावा किया गया है कि पुतिन ने बेलारूस से अतिरिक्त फौज मंगाई है। वी चिन्ध वाले बेलारूसी टैंक यूकरेन की सीमा पर दिखाई दिये हैं। दावा किया जा रहा है कि पुतिन ने बेलारूस के साथ अच्छी तरह से परमानू हमले की तैयारियां कर ली है। किंजल मिसाईलें बेलारूस से यूकरेन पर हमला करने के लिए तैयार हैं। जबकि रूस से मिले परमानू हत्यारों के साथ बेलारूस और रूसी सेना के टॉप कमांडर साक्षा हमला करने की रणनीती बनाने में जुटे हैं। दावा किया जा रहा है कि यूकरेन और बेलारूस सीमा पर बेलारूस ने एक लाख सैनिक पहुचा दिये हैं। अब यूकरेन और बेलारूस के बीच एक हजार चौरासी किलोमीटर सीमा पर भयंकर जंग की पूरी तैयारी हो चुकी है। इधर यूकरेन ने कहा कि यदि बेलारूस के राश्पती अलेकजेंडर लोकाशेंको ने अपने सैनिकों को नहीं रोका तो बेलारूस के सैनिक अड़े और सप्लाई मार्क पर यूकरेन हमले शुरू कर देगा। कमانڈर इन चीफ अलेक्जेंडर सिरस्की ने दावा किया है कि कुर्सक इलाके में युकरेनी सेनिकों की संख्या लगातार बढ़ रही है और दुश्मन बड़ी खीमत चुका रहा है इधर बेलारूस ने युकरेन की उत्तरी सीमा के पास गोमेल शेत्र में स्पेशल ओपरेशन फोर्सेज हत्यारों और सैन्य उपकरणों सहीद बड़ी संख्या में सैनिकों को तैनाद किया है ख़बरों के मताबिक 18 अगस्त को सीमा पर 120,000 से जादा सैनिक पहुँच चुके है रूस ने बेलारूस के साथ मिलकर ये चाल क्यों चली है जराई से भी समझ लीजिए असल में यूकरेन को नेटो से एफ-16 के साथ साथ घातक मिसाईलें और एर डिफेंस नेटो से मिल चुके हैं जिनका इस्तिमाल रूस के खिलाफ हो रहा है कुर्ट्सक में यूकरेन नेटो से मिली मिसाईलों से भारी तबाही मचाई है एक अनुमान के मताबिक 6 अगस्त से अब तक हर रोज यूकरेनी हमले में 600 रूसी सैनिक मारे गए हैं और यूकरेन के इन हमलों के पीछे नेटो और अमेरिका के घातक हत्यारों का हाथ माना जा रहा है जो अब रूस को तीसरे विश्वयुद्ध के लिए मजबूर कर रहे हैं इधर पोतिन ने अपने टॉप कमांडरों के साथ मौसको में मेटिंग की है क्यूंकि रूस को ख़बर मिली है कि यूकरेन ने बहुत भारी संख्या में मिसाइलें बनाना शुरू कर दी है जबकि अमेरिका और नेटो सीक्रेट ऑपरेशन के जरिये रूस को चारों तरफ से घेरने की कोशिश में है इसलिए रूस के विदेश मंत्री सरगई लावरों ने पश्चिमी देशों को धमकाया है रूस के विदेश मंत्री ने कहा है किसी ना किसी पश्चिमी देश में परमानों हत्यार सौपे गए हैं वास्ताव में ये धोखा है अमेरिका इस पश्ट रूप से तीसरे विश्वयुद्ध की तरफ जा रहा है भगवान ना करे अगर ऐसा होता है तो ये विशेश रूप से यूरोप का प्रभावित करेगा खबरों के मताबिक रूस ने कुर्स्ट में घुस करके यूकरेणी सेना पर ड्रोन, मिसाइल, फाइटर जेट और तूफ खानों से बड़े हमले दोबारा शुड़ू कर दिये हैं रूसी रक्षा मंत्रलाई की तरफ से जारी किये गए इस वीडियो को देखिए लैंसेट अटैक ड्रोन द्वारा एक यूकरेणी टैंक को निशाना बनाया जा रहा है इस वीडियो में जोरदार धमाका होता है और यूकरेणी टैंक तबाह हो जाता है फॉर एक्सपर्ट्स के मताबिक यूक्रेणी सेना कुर्स में फंस चुकी है और रूसी सेना चारों तरफ से उसे घेर कर मार रही है इसलिए यूक्रेणी सेना ने कुर्स एटमी सैंत्र को टारगेट बनाया ताकि रूस को डराया जा सके लेकिन हकिकत में पुतिन ने यूक्रेणी के साथ साथ 32 नेटो देशों को एटमी धंकी दे दी है दावा किया जा रहा है कि रूस नेटो के 32 देशों से एटमी जंग कर सकता है और उन्हें तबाह कर सकता है अब देखना होगा यूक्रेणी का अगला कदम क्या होता है